ज़मीन के जिस हिस्से पर तुम नमाज पढ़ते हो, क़यामत के दिन वो हिस्सा तुम्हारा गवाह बनेगा। इंसान कितना भी अच्छा क्यों ना हो, कभी ना कभी गलती हो ही जाती है और गलतियों का कफ़्फ़ारा अस्तग़फ़ार है, लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा करे। जो दूसरे को इज़्ज़त देता है, असल में वो खुद इज़्ज़तदार होता है, क्योंकि इंसान दूसरे को वही कुछ देता है जो उसके पास होता है। तुम अल्लाह पर यकीन तो रखो, वो तुम्हारे लिए वहाँ से रास्ता बनाएगा जहाँ से तुमने सोचा भी नहीं था। ज़िंदगी में अगर कुछ बुरा हो तो सब्र रखो, क्योंकि रोकर फिर हंसने का मज़ा ही कुछ और होता है। बड़े नादान हैं वो लोग जो रब का फरमान नहीं पढ़ते, पैसे से खरीद कर अखबार रोज़ सुबह पढ़ते, मगर घर में रखा कुरान नहीं पढ़ते। जब सुकून की कमी महसूस हो तो अपने रब से तौबा करो, क्योंकि इंसान के गुनाह ही है जो दिल को बेचैन रखते हैं। तुम दुआ मांगो और allah par chod do, अगर वो चीज़ बेहतर होगी तो ज़रूर मिलेंगी, क्योंकि अल्लाह जो करता है वो बेहतर होता है। अल्लाह के खौफ से गिरने वाला आंसू बेशक छोटा क्यों ना हो, लेकिन इसमें इतनी ताकत होती है कि वो समुंदर के बराबर गुनाह मिटा देता है। और अल्लाह के सिवा ना कोई तुम्हारा दोस्त है और ना ही तुम्हारा मददगार। सब्र कर बंदे, मुसीबत के दिन भी गुजर जाएंगे, हंसी उड़ाने वाले के चेहरे भी उतर जाएंगे। जिंदगी किसी की आसान नहीं होती, मगर जीत सिर्फ रब पर यकीन करने वालों की होती है। कून पर यकीन रखो, आसानी ज़रूर आएगी। जिंदगी के किताब में इतनी गलतियां ना करो कि पेंसिल से पहले रबर ख़त्म हो जाए और तौबा से पहले ज़िंदगी। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका भी रास्ता रोशन हो जाता है। अपनी ज़ुबान को किसी के ऐब से आलूदा मत करो, क्योंकि ऐब तुम्हारे भी है और ज़ुबान दूसरे की भी।